कि आपका जो हधार काड लें अपके नेम में गडबड़ी यानि हैं अपके नेम में स्पलिंग मिश्टेग हैं तो वो कैसे ठीक करें उसके बारे में आज आपको बताऊ का तो उसके लिए एक application है M-Ather, तो वो कैसे download करें और कैसे अपना name ठीक करें, चलिए देखते हैं, तो friends, play store में से M-Ather, M-Ather application download कर लिजे, उसको कर लिजे install, और friends, install होने के बाद application कर लिजे, open, फिर friends, यहाँ पर आपको mobile number डालना है, और उसके बाद करना है next, चलिए मैं डालता हूँ mobile number और करता हूँ next, friends, देखिए friends, जैसे ही मैंने mobile number डालके, वो submit गया, वो OTP आया, और फिर मैंने OTP एंटर करा दिया, उसके बाद करूँगा, मैं submit, उसके बाद friends, आपको जाना है नीचे, यह देखिए friends, यहाँ पर नीचे है, सर्विसी से मायादर, यह मायादर में चले जाना है, फिर यहाँ पर देखिए create for digit password, यहाँ पर आपको password डालना है, यहाँ आपको बनाना है, तो और यह एक बाद डालेंगे, उसके बाद वापिस आपको दूसरी बाद डालने के लिए पूछेगा, confirm के लिए, चले जिमाँ डालता हूँ, friends, confirm password के लिए वापिस पूछा है, तो चले डालता हूँ, confirm password, तो friends, जैसे के आपको अपना नेम अपडेट कराना है, तो friends, यहाँ पर देखिये, update your name, ओके और यहाँ पर देखिये, paid लिखा है, इसके उपर आपको क्लिक कर, friends, जैसे ही capture डालके मैंने request OTP पर क्लिक किया, कुछ इस तरीके का interface कुला है, यहाँ यहाँ पर मैं डालता friends, देखिये, यह name आ गया, तो इसके उपर करना है, मैंने को क्लिक, you can undertake only minor correction update to the name, okay, तो इसने बोला minor correction कर सकता हूँ, okay, कोई बात नहीं, okay, कर दिया, फिर करना है, next, okay, फिर friends, यहाँ पर देखिये, कि मेरा नाम आ गया, mail गुजराती यह आ गया, फिर यहाँ पर देखिये, friends, confirmation, I understand the online update process and wish to change, correct my other information after due consideration, okay, तो friends, यहाँ पर आपको पढ़ लेना है, okay, what details can I update through online self-service update portal, is there any fee involved for online update on, यानि friends, ही आपको एक बार पढ़ लेना है, उसके बाद, आप एक understand, I understand करेंगे, उसके बाद proceed करेंगे, तो उसके बाद, देखिये, friends, name in other can be corrected or update only twice in lifetime, यानि पूरी life में आप दो बार ही कर सकते हैं, या देखिये, enter new name, यानि आपको निया नाम डालना है, selected document type, कौनसा document आप रखना जा रहा है, वो select कर लिजे, select document from list, यहाँ पर click करेंगे, तो आपको यहाँ पर document मिल जाएगा, कि जो, यानि जिसके base के ऊपर आप यह name change कराना चाहते है, जैसे कि मैं water id के ऊपर से change कराना चाहता हूँ, उसके बाद, friends, देखिये, आपको करना है upload document, okay, upload document करेंगे, उसके बाद आपको करना है next, और यह, friends, देखिये, document का size दिया है, maximum size 2MB, okay, and यह, JPAG, PNG, यह, PDO format में हो सकता है, फिर आपको करना है next, फिर आपको payment का option पूछेगा, okay, payment का option में आप debit card चूज़ करके, वह 50 उप्या पे कर दीगे, तो आपका वहाँ पे name change हो जाएगा, okay, तो friends, I hope, कि आपको यह video अच्छा लगाओगा, and friends, अगर आप यह channel पे नए है, तो please, channel को subscribe कर दीजिए, तक कि मेरे आने वाले नए video का notification सबसे पहले आपको आपके mobile को पर मिल जाए, and friends, अगर आपकी कोई query है, यानि आपके कुछ सवाल है, तो मुझे वीडियो के comment box में comment कर सकते हैं, मैं उनका answer देने का try करूँगा, और आपका कोई ऐसा topic है, कि जिसके उपर video बनाना है, तो वो भी मैं बना दूँगा, तो ऐसे ही video, यानि ऐसे ही interesting video बनते रहेंगे, तो देखते रहे हैं, बने रहे हैं, keep watching, and thanks for watching.